भारत माता की, भारत माता की, सौथी पहला तो सुरिन्य नगर मां सभाव होए, अने आटली मोटी स्रंग्या मां माता हो बेनो होए, ये जो मोटी गट्था थे, अने ये माई, आब बदी माता हो बेनो उभाथ हैंने, ओवारना लिदा, आपे मने आशिरवाद आप्या, उन सव माता बेनोंनो मातु नमावी ने आभार मानूछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु ुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु एक वार जनरल करियपपा ये दुनिया मा मुटू नाम अतू भारत नी से नाना बढ़ा आता डगले ने पगले लोगों इमने सलामी करता हो है सन्मान करता हो है पड़ एक वार इमना गाम मा करणा ठका मा ये ने बोलाईने इमनो सन्मान करियो अन्य वक्त ने अमने कहो हो है पड़ दुनिया मा जमे देटली भावाई तती हो है ये बतुत हो है पड़ जारे गर आंगने जाईये ना साईने जारे जोम जुदू वह जे आजे मों अनुभव करू जो गईकाल तिमों याईवो जो जे रिते गुजरात आको ओवारना लई रहुँशे गुजरात जे रिते प्रेम बरसावी रहुँशे भाईयो बहनो को गुजरात नो रूह क्या रे न भुली शको अने मारी सासकी ये कार किरती जेशे ये सब्राश्चति सरू थे ही मने पहली बार MLLय सब्राश्चते बनायो औना गुजराते मने üzगे ये वों पाकू गड़तर करीशा है तो मैं दफला प्ला मारी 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 ने क्या ये काचो पड़े जो बोलो । क्या हे ये काचो पड़े जो पण एनु कारण मोदी न दियो एनु कारण तमारा आशिर वाद छे एनु कारण तमारा प्रेम छे अने भायो बैनो आपणे नानु विचारता न दे नानु करता न दे स्टेच्यू बनायू तो दुनियानू मोट्टा मोट्टू स्टेडियम बनायू तो दुनियानू मोट्टा मोट्टू एटले काचू कहीं करवानू नाई अने अवे 25 भरस नू लक्ष लेहना अपने निक्ड़ाची है अने विख्षित भारत जारे भारतनी आजादिना सोबर साई जारे हिंदुस्तान दुनिया मा विख्षित देश होई अने दुनिया मा भारत विख्षित देश होई एनोर के अपना गुजराते तो पांच वरा वेला विख्षित दो उपड़े भाई एनने भुपेंद्र भाईना नेत्रुत्वमा आपने तेज गतिती विख्षित गुजरात विख्षित भारत माटे बनाभूँछे अने एनना माटे क्या है दिल्ली होए के गांधी नगर आपने साथे मलीने 140 करोड देश वास्योंना सपना पूरा करवाच पने एनना माटे तमारे मोधीन कायम मजबूत करवोज पड़े हो खरू के नहीं पेली दिकरी फोटो लेना आई बेटा बेटा साकी जाई मैं जोईली दो आँ चाह बाद चांती ने हांबड बेटा अपना गर्नीज बाद चे जोईली दो बेटा फोटो जोईली दो जोईली दो थैंक यू सरस बना आई जो बेटा भिक्सित भारत बनाऊ है भिक्सित गुजरात बनाऊ हो हह और तमारो गर्नो दिकरो दिल्ली मा बेटो हो है त तो यहने मजबूत करवें जेवाब देरी गरबाड़ाओ नि krijसे नहीं भाई तमे मारा बजाफ परिवार चनों नि ethicsे नहीं अबे 26 से 26 तमें आपों ये तो बराबर जपाई तमें 14 माई आपी ने ओगडिस माई आपी पड़ आवक्त तो मारा केक बजारे जोई ये जे आप सो जरा हाथ उपरकुरिन को आप सो पहना माटे मेनत केरी भी पड़ेओ हाथ मी तारिक हो दी पगवारिन बेश मान उन्ना थी अने मारे तमारी पाई थी बेश चीज जोई है आप सो अजो मैं कईून दिन तमें दाप पाड़ी थी भारे भी स्वाचों तमारो मारा उपर एक मत्तदान ना जितला पन रेकड होए तमारा गाम मा कि बहुत दार रेकोर्ड तुटवा जोई है अने ना करता वो दारे मत्तदान था वो जोई है कर सो कर सो पने नुएक रस्तों बतावूं कर वो तो के भी तकर आए दस वागे पहला दरेक मुथमा पचीस पचीस लोगों अत्वा तिस तिस मत्तदारो हाली वगाड़ता वगाड़ा गीत गाता गाता जम प्रभाधिया गायने एवी रिते मत्तदान मत्तके जाए आखा बुथमा लोग साहिनों उत्षा उजवाए अने दस वागे सुनी मावा तीस सर्गत निकले ओचा मा ओचा तीस सर्गत दरेक माँ तीस मत्तदार अने जहिने अपने मत्त आपिये तो तमें जोईले जो बपुड़े यह पाके पाये तमारू मत्तनार रोपड तूटी जाए बिजो काम आपड़े आवक्ते बज्जा पोलिंग बुद जीत वाज़ पाये एके पोलिंग बुद हारवानू नहीं एके पोलिंग बुद माँ भाजपनो जन्डो जुकवा ना जोईये मंजूर करसो बजा ओए होटगा आम तो बने गुजरात पर एवो बरोजो एवो बरोजो भाई इपाथी पानी करे ज़ नहीं साथियों जब मैं गुजरात में था आपकी सेवा में चुटा था तब हमेशा आपके पास आकर के मैं गुजरात में क्या कर रहा हूं सरकार क्या काम कर रही है कैसे कर रही है उसका रिपोर्ट कार्ड मैं हमेशा देता था और वो आदत अभी भी गई नहीं है और आज आपका ये बेटा गुजरात का संतान आपका सामने अपना दस साल का रिपोर्ट कार्ड देने के लिए गुजरात आया है स्कूल में कितने ही नंबर क्यों आते हो अंडेड मैं से 99 आये हो लेकिन जब तक वो बच्चा घर में आपके अपने माबाप को अपना रिपोर्ट कार्ड नहीं देखाता न उसको आनंद नहीं आता है तो मैं भी जिनोंने मुझे जन्म दिया जिनोंने मुझे जीवन दिया ऐसे मेरे गुझरात के लोगों के आगे एक बालक की तरह अपना रिपोर्ट कार्ड दे करके आपके आशिरवाद लेने आया हो आपकी साभाशने लेने के लिए आया हो आप याद करिए दस साल पहले हमारा देश लाखो करोड के गोटाले में शर्मशार था कोई दिन ऐसा नहीं था कि जहां गोटाले की खबरें अखबार में एडलाइन न हो कभी 2G गोटाला अभी 5G का जमाना है न कोई गोटाला सुना है 2G का गोटाला कोईले का गोटाला कभी डिफेंस में गोटाला कभी CAG में गोटाला कभी कॉमंध वैल में गोटाला कभी हेलिकॉप्टर में गोटाला कभी पंडुपी में घोटाला संपरिप में घोटाला कॉंग्रेस ने जल, हल, नब, धर्ती से लेकर, समंदर से लेकर के आसमान तक अजारों लाखों करोर रुप्यों के गोटाले, गोटाले, गोटाले करके रखे थे ऐसी भीकट परिस्तिती में आपने मुझे वहाँ भेजा आप मुझे बताईए आपके इस बेटे के लिए आपको गर्वफ होता हूँ के नहीं दस सान में एग भी गोटाले की खबर सुनी है क्या एग भी गोटाले की खबर सुनी है क्या ज़र आप लोग जवाब देंगे तो मुझे पता चलेगा के मेरे परिवार जनों को एग भी गोटाले की खबर सुनी है क्या मोदी पर एक भी गोटाला चिपता है क्या कि आपके बेटे का रिपोर्ड कार्ड सुन करके आपको गर्व होता है कि नहीं होता है ज़र आप पूरी ताकत से मुझे आसिरवाद चाहिए आपको गर्व होता है कि नहीं होता है आपको गर्ब होता है कि नहीं होता है साथ यो दस साल पहले देश की सरकार से गरीब का फरोसा उठ गया था कॉंग्रेस सरकार खुद को माई बाप समझती थी उसी के फरोसे जिना और कॉंग्रेस को गरीब को तरसा तरसा कर मुल्बूत सुविधाएं देना कभी बंचीत रखना कभी लटकागे रखना किसी के सामने किसी दिसर को दे देना उनको उसी में आनंद आता था करीब को लगता था कि ये सरकार हमारे लिए है ही नहीं आज देखिए करीबा खुद आगे पढ़कर के किस बेटे पर प्रेम लुटा रहा पैनने के लिए पूरे कपड़े न हो असी डंबे साल की आयू हो वो माँ जब कहती है कि दिल्ली में मेरा बेटा दिल्ली में मेरा बेटा बैठा है मुझे खाने के लिए वो भेजता है तो बेटे को संतोस होता है कि नहीं होता है जब गरिब का पेड भरता है तो आप इस बेटे पर आपको गर्व होगा कि नहीं होगा आज सरकार उनकी चिंता करते हैं माताए बैने बेटिया अपना आशिरवाद देते हुए ठकती नहीं है आपको हमेशा हमेशा गर्व होगा आपके बेटे के इस काम पर साथ क्यों दस साल पहले पूरी दुनिया भारत को बोज समझती थी कहती थी भारत खुद भी डुबेगा और हमें भी ले डुबेगा कोई कहता था यह तो कंगाल देश है यह तो कमजोर देश है और फडोसी आए दिन बम धमाके करते थे दिस दोस्त लोगों को मौद के घाट उतारते थे दुनिया की बड़ी बड़ी कमपनिया भारत में आने का नाम तक नहीं लेती थी और आज क्या स्थिती है आज दुनिया में भारत का डंका बज़ राएग ने बज़ रहा है कि मैं आपसे बात करना चाहता हूं वही जानता हूं मैं हिंदी बोल रहा हूं मुझे गुजराती बोलना चाहिए लेकिन ये तीवी वाले चाहते हैं कि कुछ हमारी रोजी रोटी का भी खयाल रखो आप मुझे बताईए साथियों आज दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है कि नहीं बज़ रहा है हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है कि नहीं बज़ रहा है अमेरिका में भी हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है कि नहीं बज़ रहा है यूरोप में हिंदुस्तान का डंका बज़ रहा है कि नहीं बज़ रहा है ऑस्ट्रेलिया में भी हिंदुस्तान का डंका बज़ र किसके कारण, यह मोदी के कारण नहीं है, यह आपके वोड के कारण है. यह आपके वोड की ताकत है कि आज मोदी वहां बैटा है और दुनिया में ह हंदुस्तान का डंग का बज़ रहन है। आज बड़ी बड़ी कम्पनियां भारत में आने के लिए उनके बीच में खोड मची हुई है परदा चल रही है भारत आज आत्मन दिर्फर बन रहा है भारत आज आतंगवादियों को भेजने वाले लोगों को पता है अब भारत घर में आ करके गुश करके मारता है और मैं मानता हूँ और गुजराति को गर्व होता होगा शाथियों दस साल पहले भारत दुनिया की ग्यारा नमबर की अर्थे बबस्ता थी दुनिया में हमारा नमबर ग्यारा था दुनिया भी सोती थी कि जैसे जैसे भारत की गाड़ी चल रही है इससे ज्यादा अच्छा ही देश करी नहीं सकता है हो सकता है वो और नुड़क जाएगा लेकिन दस साल पहले आपने अपने बेटे को बिठाया और दस साल के भीतर भीतर भारत चलांग लगाकर दुनिया की पांच नमबर की अर्थे बबस्ता बन गया पूरी दुनिया चौक गई कोरोना के समय जब बड़े बड़े देशों की अर्थे बबस्ता हिल गई एक अकेला भारत था जो मजबूती से डटा हुआ था आपको ये बाते सुन करके गर्ब होता होगा कि देश ने एक चाई वाले को एक गुजराती बेटे को बिठा कर अच्छा काम किया है साथियों हार की हताश में कॉंग्रिस ने देश को समाज को माटने का भियान तेज कर दिया है आयो ध्यामें पांसो साल के बाद पांसो साल के बाद हमारे पुरवजों की आत्मा जहां भी होगी ना हमें आशिदवाद देती होगी आप मुझे बताईए देश आजाद होने के दूसरे दिन राम मंदिर का काम होना चाहे था अगर नहीं होना चाहे था ये कॉंग्रेस वालों ने वोट बेंक के खातर लटकाए रखा रोडे अटकाए उसके खिलाब खेल के लिए आयोध्या में 500 साल के इंतजार के बाद भव्य राम मंदिर बना आपको अपने बेटे पर भरोसा है ना भरोसा है ना जो कहेगा वो करता है ना 500 साल का इंतजार खत्व हो गया साथ्यो लेकिन कमाल देखिये राम मंदिर के ट्रस्तियों ने गर जाकर के कॉंग्रेस के लोगों को निमंत्रन दिया कि आप भी आईए परान प्रतिष्टा में आपकी पुरानी सारी गल्पिया माप कर देते हैं आईए हम भुलाते हैं लेकिन कॉंग्रेस और उसके चेलेओं को चत्ते बट्ते को यह निमंत्रन मंजूर नहीं था उन्होंने निमंत्रन को ठुकरा दिया ठुकरा दिया भाईयों बेहनों राम मंदिर के निमंत्रन ठुकरा देना कितना उचीते मैं समझने पाता हुँ अब कॉंग्रेस ने हिंदुआ की आस्ता में भी वेद करने का दुसा हस्क शुरूप गिया है कॉंग्रेस के अध्यक्षा सिबान मलिकार जुन खरगे जी उन्होंने एक बड़ा गंबीर विशेच छेडा है और उन्होंने कहा है भगवान राम और भगवान शीव उसके सबंद में बड़ा खतरनाक बयान दिया है और वे बदिरादे से दिया गया हुआ स्टेट्मेंट है हिंदु समाज को बाटने के लिए खेल खेला गया है उन्हों राम भक्तों को और शीव भक्तों में बेद देखते हैं बेद करते हैं और बेद करके लडाना चाहते हैं हजारों हजारों साल से चली आ रही हमारी महान परंपरा राम हो कर्ष्न हो शीव हो अरे मुगल भी किसे तोड़ नहीं पाए थे मल्लिकारजुन जी अब कॉंग्रेस तोड़ना चाहती हैं तुस्तिकन के लिए कॉंग्रेस और कितना नीचे जाएगी और कॉंग्रेस के लिए सुन लें जो राम को खतब करने के लिए निकला था उसका क्या हुआ था और उनके एक साजादे ने महीने बर पहले कह दिया था कि मैं इस देश में शक्ति का विनास करके रहूँगा यह शक्ति स्वरूपा मेरी माताए बैने बैठी है हम शक्ति के उपासक है कोई अंबा की उपासना करता है कोई चामुदेश्वरी की करता है कोई चोटी लगे पकदनली पर जाकर के उपर जाकर के मा चामुदेश्वरी का कभी दुर्गा का कभी काली का कभी लक्ष्मी का कभी सरस्विते का हम शक्ति को वासना करते हैं और साहजाजे ने कह दिया था कि मैं शक्ति का मिनास करूंगा और जो शक्ति की उपासना करने वाले लोग है क्या वो शक्ति का मिनास करने वालों को कभी स्विकार कर सकते हैं क्या जो शीव और राम को लड़ाएं की बात करते हैं वो कभी स्थिकार कर सकते हैं जी हम तो वो लोग हैं जिन्होंने शिव जी के सामने कमल पुजा करके अपने सीर काट करके रखे दिये थे जी ये क्या कर रहे हैं लोग साथ यों कॉंग्रेस हमेशा से रॉंग डिलिवरी वाली पार्टी है देश को आजादी दिलानी थी लेकिन उन्होंने बंटवारा कर दिया देश का विकास करना था लेकिन जो था वो भी लूट लिया गरीबों का पैसा गरीबों को जाना था लेकिन कॉंग्रेस के तीज़ोरी में पहुंचा अब SC, ST, OBC के हक का आरक्षन हमारे दलीप, हमारे आदिवासी, हमारे बक्षी पंच के भाई बैन उनको जो आरक्षन मिला है जो बाबा साब आमबेड करने दिया है जो भारत के समिधान ने दिया है, ये आरक्षन भी आप SC, ST, OBC से लेकर के धर्म के आधार पर मुसल्मानों को डिलीवर करना चाहते हैं पिछले तीन दसक से कॉंग्रेस लगातार ऐसी कोशिश कर रही है कॉंग्रेस ने करना चाह में रातो रात एक फत्वा निकाला एक पेपर निकाला थप्पा मार दिया और कह दिया कि करना चाह में जितने भी मुसल्मान है उस सब के सब OBC है हुआ क्या? OBC कोटा में जो आरक्षन था उसमें से बहुत बड़ा डाका डाल दिया लूट लिया और OBC कारक्षन उदर चला गया ये खेल खेलते जी और इस बार कॉंग्रेस का मेनिफेस्टो कोशना पत्र उसमें अगर आप देखेंगे पहली नजर में ही लगता है कि उनके मेनिफेस्टो पर मुस्लिम लिग की छाप है कॉंग्रेस का पंजा नहीं है उस पर मुस्लिम लिग का पंजा है साथियों जब से मैंने SC, ST, OBC के खिलाब कॉंग्रेस की सच्चाई को देश के सामने रखा है कॉंग्रेस संतुलन खो चुकी है वो खला गई है कॉंग्रेस जूड पर जूड बोले जा रही है और इसलिए मैं भी कॉंग्रेस को तीन चुनोतियां दे रहा मुत्राण पढ़कार फैको जो कॉंग्रेस सामे मारा त्राण पढ़कार जे अने साजादा मां हिम्मत होए कॉंग्रेस मां हिम्मत होए इमना चट्टा बट्टाओं मां हिम्मत होए ताओ एक चाय वाले का बेटा मुकाबला करने के तयार है मारो पहलो पढ़कार कॉंग्रेस लखी ने पाहिंदरी आपे कि ये भारतना बंधारन मां कोई छेड़चाड नहीं करे भारतना बंधारन ने नहीं बढ़ ले कॉंग्रेस लखी ने आपे पाहिंदरी आपे कि बाबा साहब आमबेड करे जे आरक्षन आपेल छे एने दर्मना अधार पर दलीतो अधिवास्यों पासे दी लूटी ने पक्षी पंज पासे दी लूटी ने मुसल्मानों ने आरक्षन नहीं आपे अने मारों तीजो पड़कार छे कॉंग्रेस लेखीत मां बाइंदरी आपे कि ए दलीतों ने आधिवास्यों ने पक्षी पंज समाज ओबी सी ने जे आरक्षन मलूँ छे ते सामानने समाजना गरीबों ने जे आरक्षन मलूँ छे ते एमाती क्यारे जूंटी भी लेवानों प्रयास नहीं करे अने एमने उमारी पड़कार छे के लखीने आपे के एमना त्यां आमारों तीजो पड़कार छे के जे एमना राज्यों छे एमना चट्टा बट्टाओना राज्यों मां बेटा छे जा एमनी सरकारों चे एलोको पान ओबीसी नो कोटा ओचो करीने मुसल्मानों नहीं दरीजे धर्मन आधार पट्पुकडा नहीं करे अने दलीतो आधी वास्यों ना आरक्षन पर छेडशार नहीं करे आ मारात्रण पड़कारों आ कोंगरेत ना साजादाने अने एमना कितला है दड़ाती बोली रहो चो मेरी दूचुनचों के बाद से कॉंगरेस को साप सुन गया है मैंने 23 एप्रिल को पहली बार कॉंगरेस को ये तीन चुनवतिया दीतों आज इसे नव दिन हो रहा है आज तक कॉंगरेस की तरफ से मुह पे उनको ताला लग गया है और बा जलने के लिए संविधान लेकर के नाच रहें मंच पे बैड़ करके अब संविधान आपको नहीं बचाएगा आपने संविधान की पीट में छुरा भूंका है इसका मतलब साफ है कॉंगरेस की नियत में खोट है आप यू और बेहनों अने संविधान माटेनी मारी लागनी मारू समर्पन के उशे इतो तमने सुरेन नगरवारन बराबर याद है जारे आपना संविधान ने साइट वर्ष थया जारे देशमा गुजरात एकज राज जेतु कि जेने डॉक्टर बाबा साइब आमबेड कर अने संविधान ना गवरवने लाई दे या सुरेन नगरमा हाथी उपर संविधान मुकी ने अमबाडी पर संविधान मुकी ने सरस्मजानी आत्रा काड़ी दी अने ये वक्ते गुजरात नो मुक्यमंत्री नरेंद्र मोधी पगे चालतो तो अने संविधान हाथी नी अमबाडी पर हतो आज संविधान नू संवान चे अमारा माटे तो कॉंगेरिस नू गोचना पत्र तरेक बिंदू पर तुष्टी करान तुष्टी करान अने तुष्टी करान पर चालिए गश्या आज मैनिफेस्टों इनू मोट साम मोट दस्ता बेच थे हैं तमने असे रहता से एक बात तमने हुआ आज जे सुरिणकर माँ पहली बार कही रहे हो चोगाम नरुलाक से इन्होंने क्या किया है अपने मैनिफेस्टों में उन्होंने लिखीत कहा है कि मेरे पत्रकार बंदू भी चोग जाएंगे सुनकर के उन्होंने लिखीत में कहा है कि आप जो सरकारी टेंडर होंगे उस टेंडर में भी माइनोरिटी के लिए मुसलमानों के लिए एक कोटा फिश कर दिये जाएगा अब क्या सरकारी ठेकों में भी धर्म का आधार पर आरक्षन लाए जाएगा क्या सरकारी टेंडर देने की देश आजाद हुए तब से अब तक एक तैप रक्रिया होती है जो सही बोली लगाता है जो अच्छी क्वालिटी का ट्रेक रकोड रखता है अच्छी क्वालिटी का भरोसा देता है जिसके पास उस काम करने के लिए एक्सपोटाइज है छमता है संसादन है सारे पैरामिटर से निकलने के बाद उसको ठेका मिलता है जाती और धर्म के आधार पर ठेका नहीं मिलता है अब कॉंग्रेस कह रही है अपने बोर्ट बैंक के लिए पक्षपात करते हुए वो कहती है कि ठेका अब ऐसे नहीं मिलेगा ठेका धर्म के आधार पर माटा जाएगा सात्यो भाजबा कह रही है हम आधोने के इंफ्रास्रक्चर बनाएंगे कॉंग्रेस की चली तो इसके टेंडर भी धर्म के आधार पर माटेगी यह हाईवेश एस्प्लेस भी जो बन रहे हैं वो भी क्या धर्म के आधार पर बनाए जाएंगे देश की सेना के लिए हम made in India अस्त्र सस्त्र बना रहे हैं बारूद भी बना करके सरकार को बेच सकते हैं क्या धर्म के आधार पर अब किसी धर्म के विशेश को कहेंगे तुम बारूद बनाओ हमारी सेना के लिए कि योग्यवेक्टिक हो देंगे कोई भी धर्म के आधार पर नहीं जाती के आधार पर नहीं योग्यवेक्टा के आधार पर देंगे अब कॉंग्रेस की ये सनक देखिए जुनाव जीतने के लिए सत्ता पाने के लिए ये देश को तबाप करने पर लगे है हर सेक्टर में ये देश को बाटने का ये मुस्लिम लीगी प्लान देश को मंजूर नहीं है और कॉंगरेस लिख के रखे जब तक मोदी जिंदा है न मोदी जिंदा है तब तक आप देश का ऐसा बटवारा नहीं कर पाओगे अन्य आपने तया तो कहे जे पाठियावाड मां खेल खेलाड़ी ना गोड़ा असवारो ना भाईयो बेनो समिधान नी बाबत मां मारू कमिट्मेंट तमने खबर चे अने मैं या अब जब बननन करूए साहिट वर्द में मनाया था न अवे दिल्ली मां जो अवे पंचोतेर जाया जे पंचोतेर भी बर्जगांट बनावाणों आन्या समिधान ने चेड़ा करवाड़ी जे लोकों जे गैंग ये ने खुली पड़वाण गामे गाम स्कूले स्कूले मोले मोले जई दे आज तीजी चासी जुने परणाम आयो नती सम्विधान की मर्यादा सम्विधाननों सम्मान सम्विधान प्रत्य राष्ट्रनी अंदर जागरूती येनों एक मुट्टू अभियान चलावी आलोकों ने मारे मगे ठेकाने लाबाज पड़ से आज ये वेनो आजे देश जेरी ते प्रगति कर रहोशे मारा जे फर्स्ट टाइम वोटर शे येमने खबर नहीं होए जारे उम्व प्रदान मंत्री बनीवे पहला तो ये लोगों आट वर्थ ना दस वर्ष ना बार वर्ष ना आशे ये वकिने येमने काई खबर नहीं होए देश्टी सु दसा आती मारे मारा फर्स्ट टाइम ना वोटर नो ने कहवाणू छे कि तम्हे तो गूगल गुरु वाड़ा विद्यार्थी हो छो तो तम्हे बदा गूगल गुरु ना सिश्चियो छो जरा गूगल पर जहीने बेजार बार तेरे चा उदना जरा छापा जोई ले जो ए दिवस्तों ने याद कर जो आपने हवे देशने त्या नतिले जेवो मारा पेरा वगत ना जे मर्दारा हो छे तमारो पहलो वोट देशना नामे जो हो जो जो ये देशना पविश्चना माटे हो जे भायो बैनो राजकोट होई पावनगर होई खुब मोटी मात्रा मां अउद्यो की क्विस्तार एना माटे आपने कामाई लागाई शी खुब पेंद्रबाई गवएम सेमी कंडक्टर दुनिया ना चार-पाँच देश्वों मच्चे ये मुट्टू काम आई तमारा पडोस मावी रवी चपाईयो तमारा माटे तो जय जय कार से इंटरनेस्टने एरपोर्ड तमारा तो गर आंगडे बने गए उबाई तमारे तो जय जय कार से अवे तो इलेक्टिक वेहिकल नो जमानों से आने तमने कवर ते मोधी साहवे सुबिचारी शे आपना नरेंद्र भई PM सुर्यगर PM सुर्यगर मां मारी योजना चे तमारू गर नू विजडी नू बिल जीरो मफ़ाद काना माता वगर नू मफ़ाद सुर्यगर योजना ती सोलार पैनाल लाग से तमे विजडी पैदा कर सो एत्लूज नहीं जे वधारानी विजडी छे ये सरकार पोते खरीदी लेशे एतले तमारा गर्मा विजडी तमें आजे बील आपो जो ने अवे तमें विजडी वेची ने कमानी करीशेशो आ तमारा नरे नर्वे आपपाना जे एतनु नहीं आजे तमें गाडियों चलाओ जो ने पैट्रोल डिजल नो खर्चों करो जो ताइब ये पड़ मारे जीरो करी देखवान जे मपपत मां तमारी पैट्रोल डिजल नी गाडियों तमारी चाले मपपत मां मपपत काना माता वगर नो आने अनो उपाई के वो ज़ी सोलार एनरजी लाक से इलेक्टिक वेहिकल आवानों ज़े जमानों पैत्लर बगएर वेहिकल जता रेचे तमारा गर्माझ तमे रातरे स्कूटी होआई स्कूटर होआइ गाड़ी होआए रातरे चार्ज कर देवानी सोलार एनरजी दिवस भरनी पड़ी हो है अने पपड़ी चलाये कर अम्दवा जेन आटो मारे नावा ये कुरकुए खर्चो नई फोलो लेरम लेरत चेक नई बे आसमा लाडबा चेक नई आ तमारो नरेनर भाई पाँचे आंगडी घिमा कराई जेक नई अने एतला माटे मारे बद्दा पोलिंग भू जीत वाजे पाको अने अमारा जे उम्मेदवारो छे आ चूटनी मा ये अमारा सुरेन नगर ना बाईचे चंदुबैशी होरा अमारा निविडेला कायर करता अमारा डॉक्टर साहे पड़ मैं पराणे चुटनी लड़ाई थी ये तो राजकार्णों जीवन ने थी पराणे लही यो तो पहला तो एक वार विद्दा सब अबे चपल कसी ना कहता पर अबाईचे डॉक्टर साहे तयार ना साहे मान करी लोक्षबा माटित यार थे आता अने हवे अमारा चंदुबाई आपणा उम्बेद्वार बन्याचे भावनगर्मा अमारा निमुबेन भावनिया भारे बहुमत्ती आप एमने जिताडो बद्जा बूथ मा जिताडो अमारा भारती बेन चियार ना काम नुपाको पायो पड़ियो चे अने भावनगर्मा अमारा निमा बेन आगल बदार से आपणे बद्जा बूथ जितावा जे अने जिती ने बताओ बोलो भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत दन्यवाद